हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ज़ीनत और Zeenat in the kitchen में एक बार फिर से आप सबका मोस्ट वेलकम। देखा फ्रेंड्स, ये कितना क्रंची बना है, आवाज़ तो आपने सुन ली। तो फ्रेंड्स, आज मैं शाम के चाय के साथ खाने के लिए बच्चों को स्नैक बना रही थी, तो सोचा कि यह मज़ेदार रेसिपी आपसे भी शेयर कर लूँ। तो फ्रेंड्स, जब आप इसे मेयोनीज या सॉस के साथ खाना शुरू करेंगे तो सारी प्लेट साफ होने तक आपके हाथ नहीं रुकेंगे, ये इतना मज़े का बनता है। तो यहाँ देखिए, इसके लिए मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इनका मैंने छिलका भी निकाल लिया है। तो इन्हें मोटे-मोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं क्योंकि हमें इसे बॉईल कर लेना है। तो ये देखिए, ये साइज़ के टुकड़ों में हम इन्हें कट कर लेंगे और फिर इन्हें अच्छी तरह बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ देखिए, ये मैंने हरे प्याज की पत्ती ली है फ्रेश, और देखिए इस साइड का हिस्सा हमें नहीं यूज़ करना है, सिर्फ हरे पत्ते इसके यूज़ करना है। तो इस इन पत्तों को अब एकदम बारीक चॉप कर लेते हैं। तो बिल्कुल बारीक इसे चॉप कर लीजिएगा। एक बार अगर आप बच्चों को यह स्नैक बनाकर देंगे तो बार-बार इसी की फरमाइश करेंगे। इसे ट्राई कीजिए और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो यहाँ देखिए, मैंने प्याज की पत्ती को भी बहुत अच्छी तरीके से बारीक चॉप कर लिया है। अब आलू को उबाल लेते हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने आलूओं को अच्छी तरह उबाल लिया है। तो इन्हें आप मैश कर लेते हैं। आलूओं को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से उबाल लेना है। तो ये देखिए, ये कितने सॉफ्ट उबले हैं। तो आप चम्मच की मदद से भी थोड़ा चेक कर लेते हैं कि ये अच्छी तरीके से गले हैं या नहीं। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से उबले हुए हैं आलू। तो फ्रेंड्स, अब इसमें डालते हैं नमक, अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। और फिर डालते हैं आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। और ये देखिए, ये चावल का आटा है, इसे चार चम्मच जितना डाल लेते हैं, चार टेबलस्पून यानी कि चार बड़े चम्मच। और ये है कॉर्नफ्लोर, इसे भी चार चम्मच डाल लेते हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने चार चम्मच कॉर्नफ्लोर और चार चम्मच चावल का आटा लिया है। अगर ज़रूरत पड़ी तो आगे थोड़ा और मिला लेंगे। तो आप डालते हैं बेकिंग पाउडर आधा चम्मच, इसे ज़रूर डालिएगा। और ये हरी प्याज की पत्ती कटी हुई डाल लेते हैं।
अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जब मिक्स करते समय आपको ज़्यादा चिपचिपा लगे तो थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा चावल का आटा इसमें और ऐड कर लीजिए एक एक चम्मच जितना। एक मैंने स्टील का ऐसे ग्लास रखा है और इसमें डालते हैं पाइपिंग बैग और ये स्टार शेप का नोजल है बड़े साइज़ का। तो पाइपिंग बैग में नोजल को फिट कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह। तो अच्छी तरीके से मैंने नोजल को इसमें डाल लिया है। अब जो हमने बैटर बनाकर रखा है आलू का, इसमें हम भर लेते हैं। तो ये देखिए पाइपिंग बैग को इस तरह फोल्ड कर लेना है। तो पाइपिंग बैग में देखिए बैटर एकदम पूरा भर के मत डालिएगा, बस आधा ही बैग फुल होने तक इसे डाल लीजिएगा। इस स्नैक को हम बहुत ही आसानी से घर पर रखी हुई चीज़ों से बना सकते हैं। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ और बहुत ही जल्दी बनने वाला स्नैक है ये। अगर आप इसे थोड़ा सा चटपटा बनाना चाहते हैं तो चिली फ्लेक्स को इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने बस इतना सा बैटर डाल लिया है, आप भी इतना सा ही डाल लीजिएगा। अब आटे को प्रेस करते हुए नोजल तक लाएँगे। तो चलिए अब तेल को गर्म कर लेते हैं इन्हें तलने के लिए। तो देखिए तेल भी गर्म हो चुका है। तो ये देखिए ऐसे प्रेस करेंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। तो इस तरह तो इसे आप जिस साइज़ में रखना चाहते हैं, लंबे साइज़ में या छोटे छोटे टुकड़ों में भी इसे कट कर सकते हैं। एक बार तेल को अच्छे से गर्म कर लेने के बाद गैस की फ्लेम मीडियम रखें। ज़्यादा हाई फ्लेम पर इसे मत पकाइएगा। बहुत ही जल्दी से ये फ्राई हो जाते हैं क्योंकि हमने आलूओं को बॉईल कर लिया है। अब चारों तरफ़ से अच्छी तरीके से फ्राई कर लेने के बाद एक प्लेट पर टिश्यू पेपर रख लीजिए और इन्हें निकाल लीजिए ताकि इसमें से जो एक्स्ट्रा ऑयल है ये टिश्यू पेपर सोक कर लेंगे।
तो ये देखिए, ये अब बन रहे हैं। बस इतना सा ही कलर आने देना है इनका। अब इन्हें निकाल लेते हैं। अब इसी तरह बाकी सारे बैटर को भी फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर जो बाकी के वीडियोस हैं, उन्हें भी आप ज़रूर देख लीजिए। और फ्रेंड्स, ये स्नैक की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। इस रेसिपी की मेन टिप है कि आलू को अच्छी तरीके से उबाल लेना है और बहुत ही अच्छी तरीके से इसे पेस्ट की तरह मैश भी कर लेना है। नहीं तो देखिए इस तरह बनाते समय नोज़ल में बैटर अटकने लगेगा। उम्मीद करती हूँ कि यह रेसिपी को आप पसंद भी करेंगे और बनाकर ट्राई भी करेंगे। आलू के French fries से भी कई गुना ज़्यादा ये फ्राई बहुत अच्छे लगते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसे ही एक मज़ेदार नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.